हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube Channel Yatri Suvidha में। आज के इस वीडियो में जानेंगे sleeper class confirmed ticket cancellation charges के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ticket cancellation charges इस पॉइंट पर डिपेंड करता है कि पैसेंजर ने टिकट को ट्रेन के शेड्यूल डिपार्चर से कितने टाइम पहले कैंसिल किया है। अगर एक स्लीपर क्लास कंफर्म टिकट को ट्रेन के शेड्यूल डिपार्चर से 48 घंटे से पहले तक कैंसिल किया जाता है तो रेलवे इस पर एक सौ बीस रुपये टिकट कैंसिलेशन चार्ज लेता है। और इसी तरह अगर एक स्लीपर क्लास कंफर्म्ड टिकट को ट्रेन के शेड्यूल डिपार्चर से पहले 12 घंटे से 48 घंटे के बीच कैंसिल किया जाता है तो रेलवे इस पर टिकट अमाउंट का 25 percent as a ticket cancellation charge ले लेता है। और इसी तरह अगर एक स्लीपर क्लास कंफर्म्ड टिकट को ट्रेन के शेड्यूल्ड डिपार्चर से पहले 4 घंटे से 12 घंटे के बीच अगर कैंसिल किया जाता है तो रेलवे इस पर टिकट अमाउंट का 50 percent as a ticket cancellation charge ले लेता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में जाना sleeper class confirmed ticket cancellation charges के बारे में। इसकी अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक कर सकते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।